बाबा योगी आदित्यनाथ का जो ये buldozer न्याय है, अगर ये नहीं बंद होगा तो इस तरीके की घटनाओं की पुनरावृत्ति आए दिन होती रहेगी। यहाँ पर जिलाधिकारी को बचाने का काम होता है कि किसी भी तरीके जिलाधिकारी को बचा लिया जाए, और जिलाधिकारी को आदेश कौन देता है ये भी पूरा उत्तर प्रदेश जानता है कि जिलाधिकारी को आदेश कौन देता है।
नोटिस देनी चाहिए तो फायर ब्रिगेड गाड़ी को नहीं दी गई।
देखिए, जितना भी ये काम हुआ है ये साजिशन हुआ है।
लेखपाल साहब ही इसके की प्लानर थे। लेखपाल साहब की प्लानिंग में एसडीएम साहब भी शामिल थे। पुलिस तो एसडीएम साहब की मौजूदगी में केवल हुक्म वसूली के लिए थी।
4PM news network में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं क्षितिज कांत। बता दूं, इस समय Kanpur देहात में हूं, रूरा मड़ौली, और जस्ट पीछे वही घर है जहां के बताया जा रहा है कि परिवार के दो महिला, एक मां बेटी की मृत्यु हो गई मड़ौली गांव में। आप देख रहे हैं लगातार एक टेंस माहौल बना हुआ है, यहाँ पर छावनी में तब्दील कर दिया गया है पूरे गांव को। आपको बता दें, जिस समय रोम जल रहा था उस समय नीरो बांसुरी बजा रहा था। ठीक उसी तरह जिस समय यहाँ पर वो जो मकान था जल रहा था, माँ बेटी दोनों जल रही थी, उसी दौरान Kanpur देहात की डीएम डांस कर रही थी। वीडियो viral है, कैलाश खेर के गाने पर स्टेज पर थिरक रही थी। उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, डेलीगेट्स आते हैं, पब्लिक किस तरीके से टेंस माहौल रहता है और लगातार विपक्ष के जितने भी लोग हैं आना तो चाहते हैं यहाँ पर, परिवार से मिलना चाहते हैं, लेकिन मिलने नहीं दिया जा रहा। सभी को हाउस अरेस्ट किया जा रहा है और रोका जा रहा है टॉल पर या फिर कहीं ना कहीं रोक लिया जा रहा है। मेरे साथ इस समय संजय सिंह सांसद, जो कि आम आदमी पार्टी से हैं, उनके डेलीगेट आया हुआ आम आदमी पार्टी का। हम बात करेंगे और जानेंगे कि जब परिवार से जब बात हुई तो क्या कुछ बात हुई। सर, सबसे पहले आपसे बात करते हैं। सर, नाम सर आपका?
मेरा नाम उमेश यादव।
यहाँ से सर किस पद पे हैं?
मैं Kanpur का जिला अध्यक्ष हूँ आम आदमी पार्टी का।
सर, जब परिवार से जब बातचीत बातचीत हुई तो क्या आपकी बातचीत हुई, क्या कुछ कहा उन्होंने?
परिवार, सबसे पहले तो मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये बहुत ही बीभत्स घटना है और ये बाबा योगी आदित्यनाथ का जो ये buldozer न्याय है, अगर ये नहीं बंद होगा तो इस तरीके की घटनाओं की पुनरावृत्ति आए दिन होती रहेगी। मैंने पीड़ितों के या मृतक के परिवार से बात करी, उनकी अपनी तमाम सारी जो डिमांड्स हैं, अब उनके यहाँ जो जिनकी मृत्यु हुई उनको वापस प्रशासन नहीं ला के दे सकता, मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी वापस ला के नहीं दे सकते, लेकिन उनके दो जो महिला का निधन हुआ है उनके दो पुत्र हैं, उनको सरकारी नौकरियां, उनके रहने के लिए दोनों के लिए सरकारी आवास जो हमेशा के लिए उनके नाम हो, और एक करोड़ रुपए का मुआवजा, और जो बुजुर्ग हैं उस महिला के पतिदेव, उनको आजीवन जब तक वो जीवित रहें उनको आजीवन सरकार की तरफ से पेंशन मिले जिससे वो अपना गुजारा भत्ता कर सकें। और साथ ही साथ जितने भी दोषी लोग हैं, चाहे वो एसडीएम हो, चाहे तहसीलदार हो, चाहे कानूनगो हो, चाहे लेखपाल हो, चाहे वो थाना प्रभारी हो, या जो भी लोग उसमें दोषी हों, सभी के खिलाफ जैसा कि मुकदमा कायम किया है और उनके खिलाफ मुकदमा कायम होने के बावजूद उनको गिरफ्तार करके जेल भेजें। और साथ ही साथ जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ हाथरस में उन्होंने जिस तरीके से किया कि डीएम, सारा कसूर डीएम का था और डीएम के साथ उसके सहयोगी थे, तो उन्होंने आदित्यनाथ की सरकार ने जिलाधिकारी को बचाने का काम किया। वही काम Kanpur देहात की मड़ौली गांव की इस घटना में भी योगी आदित्यनाथ की, की सरकार कर रही है।
एक एक बड़ी एक बड़ी प्रशासनिक चूक है यहाँ पर।
देखिए, यहाँ पर जिलाधिकारी को बचाने का काम हो रहा है कि किसी भी तरीके जिलाधिकारी को बचा लिया जाए, और जिलाधिकारी को आदेश कौन देता है ये भी पूरा उत्तर प्रदेश जानता है कि जिलाधिकारी को आदेश कौन देता है। तो कहीं ना कहीं जो आदेश देता है वो अपना गिरेबान बचाना चाहता है इस घटना से। इसलिए आम आदमी पार्टी की ये मांग है कि जिलाधिकारी के खिलाफ भी 302 का मुकदमा कायम कर उनको जेल भेजा जाए और जो पीड़ित परिवार है उस परिवार की जो मांगे हैं उन मांगों को अविलंब पूरा किया जाए। और अगर ऐसा नहीं होता है तो आम आदमी पार्टी सड़क से लेकर संसद तक उनके उनके लिए लड़ाई लड़ती रहेगी और उनको न्याय दिलाने का काम करेगी।
अच्छा सर, आपसे भी सर बात कर लें। सर आपका नाम क्या है?
मैं के पी त्रिपाठी, जिला महासचिव, Kanpur आम आदमी पार्टी।
अच्छा, हम ये बात कर लें, जिस समय ये घटना घटित हुई उस दौरान पुलिस भी वहाँ पर मौजूद थी, पुलिस बचा सकती थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
देखिए, मुझे जितना मैंने अध्ययन किया उसके हिसाब से मुझे लगता है कि एसडीएम साहब वहाँ मौके पर मौजूद थे और लेखपाल साहब ही इसके की प्लानर थे। लेखपाल साहब की प्लानिंग में एसडीएम साहब भी शामिल थे। पुलिस तो एसडीएम साहब की मौजूदगी में केवल हुक्म वसूली के लिए थी। जिस समय घटना ये होते दिखी, पुलिस अगर सावधानी बरतती तो इन लोगों को बचाया जा सकता था। उस समय भी छप्पर गिराने का यानी और पलट देने का आदेश किया गया, ये भी एक वीडियो में दिखता है। तो मुझे लगता है कि किसी भी हालत में वहाँ के प्रशासन के लोग इस घटना पे संवेदनशील थे ही नहीं, इस घटना के बचाव के मूड में थे ही नहीं। इस घटना पे जितना ज़्यादा से ज़्यादा तमाशा हो सकता करने के मूड में खुद लोग गए थे, सरकार के लोग गए थे।
अच्छा, इनपुट सर आपसे भी बात कर ले, आपका सर नाम सर क्या है?
अभी कुछ लोगों के नाम उसमें छूटे हुए हैं।
मैं हूँ प्रदेश उपाध्यक्ष मोहम्मद शाहिद नाम है मेरा।
अच्छा शाहिद जी, यहाँ तक ये बताया जा रहा है, जो सूत्र बताते हैं ये बताया जाता है थाने तक के पैसे बांटे गए थे और बंदर बाट हुई थी एक बड़े स्तर पर, लेखपाल को भी पैसे मिले थे, उसके बाद ये लोग आए थे क्योंकि वहाँ पर फायर ब्रिगेड की गाड़ी तक नहीं थी, नोटिस देनी चाहिए थी फायर ब्रिगेड गाड़ी को नहीं दी गई।
देखिए, जितना भी ये काम हुआ है ये साजिशन हुआ है। जैसा कि पीड़ित परिवार से बात होके आएगी, पुरानी इनकी कोई रंजिश या दिक्कत चली आ रही है, जिससे उन्होंने मिल के लेखपाल को खिला पिला के ये काम किया हुआ है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए था। जान सबकी बराबर है और जब तक इसको इंसाफ नहीं मिलेगा इस परिवार को, हम लोग धरना देते रहेंगे, सड़क से सांसद तक हमेशा साथ में रहेंगे इनके।
अच्छा सर, फिर से आपके पास आते हैं। Kanpur को ये तक कहा जाता है ब्राह्मणों के लिए अभिशाप बन गया है। पहले आपने देखा किस तरीके से एक महिला खुशी दुबे का नाम आता है, उसके बाद ये ब्राह्मण परिवार किस तरीके से टॉर्चर किया गया उसको Kanpur में ही, उसके बाद यहाँ पर ये कांड हो जाना ब्राह्मणों के लिए अभिशाप बन गया। आप लोग भी विपक्ष की एक महत्वपूर्ण पार्टी है।
देखिए, योगी आदित्यनाथ की सरकार एक जाति विशेष की सरकार बन के रह गई है। इस जात में दलितों का तो उत्पीड़न हो ही रहा था, अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न हो रहा था, पिछड़ों का उत्पीड़न उत्पीड़न हो रहा था, और इन्होंने साथ ही साथ ब्राह्मणों को भी उस पर टारगेट पे लेके ये ब्राह्मणों के उत्पीड़न से भी ये रुक नहीं रहे और लगातार हमारे जो ब्राह्मण भाई हैं उनका भी योगी आदित्यनाथ की सरकार उनका उत्पीड़न कर रही है, ए, कर रही है। एक जात विशेष की पार्टी, एक जात विशेष की सरकार बनके योगी आदित्यनाथ की सरकार रह गई है।
अच्छा, एक बात कर लें, वीडियो कॉल पे खुद ब्रजेश पाठक ने ही बात की जो कि सूबे के उप मुख्यमंत्री हैं।
देखिए, ब्रजेश पाठक जी कोशिश कर रहे हैं कि ब्राह्मणों का उत्पीड़न थोड़ा सा कम दिखे, लेकिन ब्रजेश पाठक की आवाज़ भी योगी आदित्यनाथ की आवाज़ के सामने बहुत ही मामूली है। योगी आदित्यनाथ जब तक ब्राह्मणों का ये शोषण और ब्राह्मणों पे ये बंद नहीं करेंगे अत्याचार, तब तक ये अत्याचार इस उत्तर प्रदेश की सरकार में बंद नहीं होने वाला है।
देखिए, हमारे साथ कुछ महिला भी हैं, आपसे बात कर ले, जो ये घटना घटित हुई उस पर आपका क्या नजरिया है? पहले नाम बता दें आप।
देखिए, जो घटनाएँ, हमारा नाम जिला अध्यक्ष सुनीता वर्मा है।
जी।
ये जो महिला सुरक्षा कहते हैं, अब ये बताइए सुरक्षा है कहाँ? हमारी महिलाएँ दिन रात जलाई जा रही हैं, कहीं कुछ हो रहा है उनके साथ, जो भी दुर्घटना हो रही है हमारी प्रशासन देख रही है। सुरक्षा के नाम पे सुरक्षा है ही नहीं महिलाओं के साथ में।
तो गलत जो हुआ,
जो ये हो रहा है ये सरासर गलत हो रहा है। मैं योगी नदी आदित्यनाथ से पूछना चाहती हूँ कि महिलाओं को सुरक्षा दे रहे हैं, कैसे सुरक्षा दे रहे हैं? ऐसे जो हमारी महिलाएँ जलाई जा रही हैं झोपड़ में और प्रशासन देख रहा है, उनको बचा भी नहीं रहा है।
बिल्कुल आपसे बात कर ले, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम कृष्णा प्रजापति, प्रांत उपाध्यक्ष।
प्रांत उपाध्यक्ष हैं। एक वीडियो वायरल होती है इलेक्शन के दौरान, ऊपर से योगी आदित्यनाथ हेलीकॉप्टर से देख रहे होते नीचे, कहते हैं वो देखो buldozer हमारे स्वागत में खड़ा है। आज वही क्रेन वही buldozer आकर के छप्पर घसीटता, महिलाओं की मृत्यु हो जाती है, जल करके जिंदा जल जाती हैं। क्या कुछ कहेंगे इस पर?
महिलाओं के साथ तो घोर अन्याय हो रहा है, जगह जगह, किसी भी कास्ट की हो, किसी भी धर्म की हो, घोर अन्याय हो रहा है। बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ ये कुछ नहीं है, ये सब ड्रामेबाजी चल रही है। कितना बेटियां पढ़ रही हैं, कितना बेटी बचाओ में सरकार रुक रही है, वो तो आप लोग देख ही रहे हैं। मीडिया इस चीज़ को चाहेगी तो हाईलाइट करेगी कि एक्चुअल क्या है। बाहर देखो कुछ बताया जाता है, जब अंदर पीड़ित परिवार से मिले हम लोग तो असली असलियत क्या थी वो समझ में आई हम लोगों को कि वो एक साजिशन के तहत उनको मरवाया गया है, ना कि उन्होंने आग लगाया।
बिल्कुल साजिशन मरवाया गया, ना कि उन्होंने आग लगाया। साफ तौर से आप देख रहे हैं वीडियोस तमाम वायरल हो रही हैं। पुलिस प्रशासन उस समय मौजूद था जिस समय माँ बेटी दोनों की मृत्यु हुई जल करके, और पूरा पुलिस प्रशासन बताया जा रहा है उस समय जान बचा करके भाग गया। मुकदमे होते हैं अभी तक के बताया जा रहा है गिरफ्तारी जिस तरीके से होनी चाहिए, परिवार की जो मांग है उस अकॉर्डिंग अभी तक के कुछ भी नहीं हुआ है। डेलीगेट जो भी आ रहे हैं विपक्ष पार्टियों के, उनको रोका जा रहा है। कहां तक के न्याय मिल पाता है तो देखने वाली बात होगी। फिलहाल के लिए आपको बता दूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा। ये वीडियो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। मेरे साथ अभी थे आम आदमी पार्टी के वो डेलीगेट्स जिनको सांसद संजय सिंह ने खुद भेजा था यहाँ पर। ग्राउंड रिपोर्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें। मैं हूं क्षितिजकांत, कैमरा पर्सन शुभम के साथ। धन्यवाद।